बहुत सारे सिविल इंजीनियर्स का ये सपना होता है कि हम कैसे Billing Engineer की पोस्ट तक पहुंच पाएं। मैं जब भी कभी ऑडिटोरियम्स में सेमिनार ले रहा होता हूं, हमारे कॉलेजेस में इंजीनियर्स का, वहां पर जब भी मैं पूछता हूं कि भैया Billing Engineer कितने लोग बनना चाहते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा हाथ इस पोस्ट के लिए खड़े होते हैं। तो आखिर क्या है वो रास्ता जिससे आप बन सकते हैं Billing Engineer, जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज मीना स्वागत करता हूं आप सभी का Civil Guruji के इस प्लेटफॉर्म पर, जहां पर हम बात करते हैं आप सभी के मतलब कि सिविल इंजीनियर्स के बारे में। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं कि बिलिंग के जॉब पोस्ट पर कैसे पहुंचा जाए, क्या वो रास्ता है जिसको पकड़कर आप लोग बिलिंग के जॉब पोस्ट तक पहुंच सकते हैं। अब दोस्तों ये जो बिलिंग का काम है ये लोगों को बड़ा ही अट्रैक्टिव लगता है। लोगों को लगता है कि यार एक बार बिलिंग के जॉब पोस्ट पर पहुंच गए तो हमारी लाइफ सेट है, और बात सही भी है क्योंकि जितने भी सारे लोग हैं जो कंपनी में काम कर रहे हैं वो बात करते हैं भैया सैलरी कब मिलेगी, पैसा कब मिलेगा। लेकिन एक Billing Engineer ही ऐसा व्यक्ति है जो बात करता है कि आपने मतलब कि कॉन्ट्रैक्टर ने एक करोड़ रुपए जो लगाया है काम करके एक महीने के अंदर, वो पैसा मैं आपको दिलवाने का काम करूंगा। और वो बिल बनाता है और किसके पास सबमिट करता है, क्लाइंट के पास सबमिट करता है। अब ये क्लाइंट कोई प्राइवेट व्यक्ति भी हो सकता है, प्राइवेट कोई फर्म हो सकती है, या फिर हमारी मिनिस्ट्री हो सकती है, जैसे हेल्थ मिनिस्ट्री हो गई, एजुकेशन मिनिस्ट्री हो गई, ट्रांसपोर्टेशन मिनिस्ट्री हो गई। ये लोग कौन है? ये लोग हैं हमारे क्लाइंट। कहाँ? गवर्नमेंट प्रोजेक्ट में। ये लोग काम करवा रहे हैं, कॉन्ट्रैक्टर काम कर रहा है। इन दोनों के बीच में हीरो कौन है? हीरो है भाई Billing Engineer, जो कि इस कॉन्ट्रैक्टर का पैसा जो भी साइट पर लगा है उसका बिल बनाता है और क्लाइंट के पास उस बिल को सबमिट करता है। यहां से पैसा मिलता है और वो पैसा कॉन्ट्रैक्टर के पास पहुंचा देता है। तो ढेर सारे इंजीनियर्स इस रास्ते पर चलना चाहते हैं जिस रास्ते पर ढेर सारे पैसे के साथ ढेर सारी इज्जत मिलती है। तो ये पोस्ट के लिए पहुंचने के पहले हमें समझना होगा कि वो कौन-कौन से चैलेंजेस हैं जो आप सभी लोग मतलब कि वो इंजीनियर्स फेस कर रहे हैं जो कि अभी इस इंडस्ट्री में काम करना स्टार्ट किए हैं। बात करें अगर चैलेंजेस की तो सबसे पहला चैलेंज है how to understand billing. तो जैसा मैंने आपको समझाया, कॉन्ट्रैक्टर जितना काम करता जाता है उतने काम का Billing Engineer बिल बनाता है और वो बिल सबमिट किसके पास करता है? हमारे क्लाइंट के पास। ये हो गया क्या बिलिंग का एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट। इसके बाद दूसरी चीजें आती हैं types of billing in construction. हमारे इंजीनियर्स को ये पता नहीं होता कितने टाइप की बिलिंग होती है हमारे कंस्ट्रक्शन के अंदर। Item wise bill, slab rate bill, price escalation bill, reconciliation bill, progressive bill, supplementary bill, बहुत सारे ऐसे बिल हैं जो पहली बार नाम सुने होते हैं हमारे इंजीनियर्स ने। तो ये टाइप्स ऑफ बिलिंग क्या होती है, ये भी आप लोगों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज सामने बन के निकल के आता है। एक और चैलेंज है बिलिंग साइकिल और बिलिंग स्टेज क्या होती है। आप लोगों ने एक चीज जरूर सुनी होगी कि भैया हर महीने बिल बनेगा। आपने सुना होगा अप टू प्लिंथ लेवल तक का काम हो जाएगा तो हम आपका एक स्टेज का पैसा दे देंगे, छत डल जाएगी तो हम दूसरे स्टेज का पैसा दे देंगे। इन दोनों में से कब और कौन सा कहां अडॉप्ट करना है ये एक Billing Engineer को पता होता है। तो आप लोग भी अगर ये सीखना चाहते हो तो ये वीडियो जरूर अंत तक देखना। इस वीडियो के एंड होने से पहले आपको वो रास्ता मिल जाएगा जिससे आप एक बढ़िया प्रोफेशनल Billing Engineer बन सकते हैं। इसके बाद बात करें अगले चैलेंज की, how to adjust inflation in construction bills. अब आप सभी को पता है यार महंगाई तो बढ़ती है, जो महंगाई बढ़ रही है उस महंगाई की भरपाई कौन करेगा, और उस महंगाई में जो हमारा सीमेंट का रेट है, स्टील का रेट है, सैंड का रेट है, ये जो रेट इंक्रीज हो रहा है इसका पैसा हमें कौन देगा। तो ये पैसा लेने के लिए भी एक बिल बनाया जाता है। क्या नाम होता है उस बिल का, कमेंट सेक्शन में अगर आपको पता है तो जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो ये भी एक चैलेंज है जो आप सभी के सामने आता है जब भी आप किसी कंस्ट्रक्शन साइट पर काम कर रहे होते हैं। इसके बाद बात करें अगले की, तो अगला है how to stop theft and wastage of material. Theft या प्रिविलेज को कैसे रोका जाए साइट पर। आप लोग क्या करते हो, बहुत सारा मटेरियल परचेज कर लेते हो, उस मटेरियल को यूज करते जाते हो, लेकिन जब मटेरियल खत्म होने पे आता है आप वापस से मटेरियल बुलवा लेते हो। यही साइकिल लगातार साइट पर और most of the construction sites पर यह साइकिल चलता रहता है। इसमें एक छोटी सी चूक हो रही है, वो चूक क्या है कि आप अगर साइट पर कोई भी लेबर को अलाउ कर रहे हो भैया तुम ऐसा ही काम करेंगे हम, तुम मटेरियल चुरा लो, मतलब आप मुंह से नहीं बोलोगे लेकिन आपका जो प्रोसेस है वो प्रोसेस आपको अलाउ कर रहा है कि भैया आप मटेरियल चुरा के ले जा लो। अब साइट पर कोई भी चोरी अगर हो रही होगी आप कैसे आइडेंटिफाई कर पाओगे, आपको तो पता ही नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि जब जब मटेरियल खत्म होने पे आता है आप तब तब उस नए मटेरियल को वापस बुलवा लेते हो। तो यहाँ पर मटेरियल के थेफ्ट को, मटेरियल के प्रिविलेज को रिकंसिलेशन कैसे कर सकते हैं, ये भी आपको जो है बिलिंग के एक प्रोसेस में पूरा का पूरा सिखाया जाता है। तो ये तमाम चैलेंजेस हैं जिन चैलेंजेस का सामना हमारे इंजीनियर्स हर दिन कर रहे हैं इस कंस्ट्रक्शन साइट पर। तो आखिर इसका सॉल्यूशन क्या है? तो सॉल्यूशन इसका आपके लिए लेकर के आया है सिविल गुरुजी। बिल्कुल ठीक सुना आपने, सिविल गुरुजी लेकर आया है मॉनसून Online Training, जिसमें आप प्रोफेशनल्स के साथ, इंडस्ट्री के जो प्रोफेशनल्स हैं उनके साथ में आप ट्रेन करते हैं और ट्रेन होने के बाद में आप वो इंजीनियर बनते हैं जो अपने कैरियर में बहुत ऊंचाई तक पहुंचेगा और उस ऊंचाई तक पहुंचेगा जिसका वो वाकई में हकदार है। इस मानसून Online Training के अंदर यहां पर हम एक कोर्स लेके आए हैं जो कि है COPs platinum construction operating process. ये कोर्स जो है, इस कोर्स के अंदर तमाम सारी चीजें हैं। यहां पर आपको मिलेगा जियोटेक्निकल डिजाइन इंजीनियर का कोर्स, आपको मिलेगा आर्किटेक्चरल कंसल्टेंट, आपको मिलेगा design engineer, structural engineer, professional surveyor, BIM engineer, MEP engineer, आप बन सकते हैं three D PLAXIS engineer, civil site engineer, quantity surveyor, billing engineer, quality assurance, quality control, project manager, साथ ही साथ प्रॉपर्टी वैल्यूअर। ये तमाम जो चीजें हैं, इन तमाम जॉब पोस्ट तक आप पहुंच सकते हैं और आप सभी को पता है इन सभी चीजों की कितनी ज्यादा डिमांड है। अभी आप लोग तैयार हो रहे हैं किसी एक चीज के लिए, लेकिन आगे चल के आप स्विच करेंगे, आप किसी और इंडस्ट्री में जाके काम करेंगे, आप अपनी फील्ड चेंज करेंगे, तो वहां पर भी आपको रिक्वायरमेंट होगी इस पर्टिकुलर कंस्ट्रक्शन ऑपरेटिंग प्रोसेस की। ये जो एक कोर्स है, इस कोर्स के अंदर सारी तमाम चीजें मिलेंगी और सिर्फ इतना ही नहीं है, सॉफ्टवेयर्स भी हैं इसके अंदर। सॉफ्टवेयर्स की अगर हम बात करें तो सॉफ्टवेयर्स में आप सीख सकते हैं professional AutoCAD, three D S Max, रैबिट आर्किटेक्चर आप सीख सकते हैं, बिम टेक्नोलॉजी, आप सभी को पता है कितनी डिमांड है बिम की, बिम टेक्नोलॉजी आप सीख सकते हैं। आप सीख सकते हैं ई टैप्स, साथ में आप सीख सकते हैं स्टेड प्रो, ताकि आप सारे के सारे स्ट्रक्चर्स की डिजाइनिंग अच्छे से कर सकें। ये तो हुए हमारे सॉफ्टवेयर्स के कोर्सेज। और बाकी कौन से कोर्सेज हैं आप सीख सकते हैं? जियोटेक्निकल इन्वेस्टिगेशन वर्क अलॉटमेंट आप सीख सकते हैं, सर्वेइंग आप सीख सकते हैं, quantity survey and rate analysis, market में क्या रेट चल रहा है, एसओआर में क्या रेट दिया है, पूरा रिलेट कर पाओगे रेट एनालिसिस करने के बाद। यहीं खत्म नहीं होता ये, इसके बाद आता है एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग, बात करते हैं बार बेंडिंग शेड्यूल की, इसके बाद में आता है बिलिंग। तो जो बिलिंग का रास्ता मैंने आपको बताया था वो इसी कंस्ट्रक्शन ऑपरेटिंग प्रोसेस मतलब COPs से होकर गुजरता है। ये COPs अगर आप एक बार कर लेंगे तो ये सारी तमाम चीजें आपके माइंड में बैठ जाएंगी और यहाँ पर आप आपके मोबाइल में एक्सेस कर सकते हो। आपका जब मन कर रहा है आप तब एक्सेस कर सकते हो। आपको सुबह शाम दिन रात जब कभी भी टाइम मिल रहा है तब आप एक्सेस कर सकते हो। प्री रिकॉर्डेड लेक्चर्स हैं और इन लेक्चर्स के साथ में अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो सिविल गुरुजी ने भी एआई का फायदा उठाते हुए सिविल जीपीटी जनरेट किया है, जिसमें आप क्वेश्चंस पूछेंगे तुरंत आपको रैपिड आंसर्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ हर दिन आपको डाउट सेशंस मिलेगा शाम को छह बजे से सात बजे तक। सिविल गुरुजी के जो प्रोफेशनल कॉर्पोरेट ट्रेनर्स हैं वो लोग डाउट सेशंस लेते हैं। उन डाउट सेशन में आप वन टू वन डाउट्स को डिस्कस कर सकते हैं। साथ ही में डिस्कशन सेक्शन है, वहां पर भी आप आपके क्वेश्चंस को छोड़ सकते हैं। हमारी जो सर्विस टीम है वो जल्द से जल्द उसका जवाब आपको देने की पूरी कोशिश करती है। और यहाँ पर जितनी भी चीजें आप सीखोगे, ये तमाम चीजें आप सीखते हैं थ्री डी मॉडल्स की हेल्प से। आप देख सकते हैं कैसे आप रेनफोर्समेंट जैसे बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड चीजों को थ्री डी मॉडल्स के हेल्प से कितने आसानी से समझ सकते हैं। बिल्डिंग में क्या पूरा कंस्ट्रक्शन प्रोसेस होता है ये आप थ्री डी मॉडल से समझ सकते हैं। तो इस मानसून आपके साइट पर काम स्लो हो सकता है, लेकिन आपके स्किल्स को एनहेंस करने का काम आपको स्लो नहीं करना है, क्योंकि सिविल गुरुजी ने ठाना है आप सभी को काबिल बनाना है। और यहाँ पर मुझे बताते हुए आप सभी को बहुत खुशी हो रही है कि सात जुलाई दो हज़ार चौबीस को सिविल गुरुजी को हो चुके हैं पूरे के पूरे छह साल। और इस सिक्स्थ फाउंडेशन डे की खुशी में हम सभी ने आप सभी के लिए जो ऑफर लेकर के आए थे, जिसमें हमने सारे कोर्सेज की प्राइसेस को बहुत ही ज़्यादा कम कर दिया था, वो प्राइसेस जो है वो अब बढ़ने वाली हैं। तो यहाँ पर जो कोर्स की मैं बात कर रहा था वो आपको ज्वाइन करना है बिफोर प्राइस हाइक। इक्कीस जुलाई के पहले आपको ये कोर्स परचेस कर लेना है, अदरवाइज इसका जो प्राइस है ये काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा और फिर आप पछताएंगे कि यार पहले परचेस कर लिया होता तो आज भी मेरे पास COPs होता। और दोस्तों अगर आपको इससे रिलेटेड और ज़्यादा इंक्वायरी चाहिए तो आप कॉल कर सकते हैं nine triple one double zero one two three four पर। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसी जोश और इसी जुनून के साथ। तब तक के आप बने रहिए सिविल गुरुजी के साथ। और करना है कुछ खास तो चलो हमारे साथ सिविल की बात गुरुजी के साथ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।